हेलो नमस्कार दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आप सबके साथ जुड़ रहा हूँ। CA Foundation जनवरी 2025 में जो भी बच्चे एग्जाम दे रहे हैं सर, उन बच्चों के लिए लॉ सब्जेक्ट में कैसा, कैसे डील किया जाए, कैसे अच्छा स्कोर हम करें। पहली बात तो इस डर से हम कैसे निकले कि सर लॉ याद नहीं रहता है ना। पूरे इंडिया में मतलब बच्चों को लॉ इस सब्जेक्ट में अगर कम मार्क्स मिल रहे हैं तो इसके पीछे क्या वो वजह है और इसको कैसे ओवरकम करें, इस वीडियो में आप सारी चीजें देखने वाले हो। दोस्तों ऐसा एक सवाल, अगर मैं आपको कहूं कि कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या इंपॉर्टेंट कंसेप्ट दूं और वो पेपर में आएंगे तो बहुत बच्चे इसमें बिलीव नहीं करते। उन्हें कह, उन्हें लगता है कि सर जैसे आपने ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम में तो आईएमपी क्वेश्चंस दिए थे, जो बच्चे महाराष्ट्र बोर्ड के जो मुझे देख रहे जानते उन्हें पता है कि वो वैसे आया था, बट क्या प्रोफेशनल कोर्स में भी ऐसा होता है, क्या ऐसे पढ़ना चाहिए, क्या ये सही बात है, है ना। दोस्तों मैं तो इस चीज में बिलीव करता हूं कि हमें कंसेप्चुअल ही पढ़ना चाहिए और मुझे पता है कि भारत के हर एक बच्चे को कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग में कोई दिक्कत नहीं है, उन्हें चीजें समझती है, उन्हें चीजें समझाते आती है। प्रॉब्लम ये है कि जब लिखने की बात आ रही है तो वो वहां पे नहीं लिख पा रहा है, तो अंडरस्टैंडिंग की बात नहीं। मैं ये कहता हूं कि अगर बच्चे को ये कह दिया जाता है कि लिखो, राइटिंग प्रैक्टिस करो, अरे लेकिन इतना मॉड्यूल, इतने सारा कंटेंट कैसे लिख के करे, तो कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हो जिसपे हमें समय समझे कि ये मेहनत करे, एटलीस्ट ये पार्ट तो भी लिख लिख के लर्न करना है ताकि हमारा उसमें एफिशिएंसी बढ़ जाए। और ऐसा अगर हुआ तो अच्छी बात है कि नहीं। दोस्तों मैं Amol Kasar आपको वही चीज लेके इस वीडियो में जुड़ा हूं पिछले आठ पेपर में, क्योंकि न्यू सिलेबस आने के बाद देखो पुराने मतलब पुराने पैटर्न में पांच चैप्टर तो थे, इस बार दो चैप्टर ऐड कर दिए गए, बीसीआर को हटा दिया गया। अब बच्चों को पहले साठ मार्क्स का पेपर आता था, अब हंड्रेड मार्क्स का पेपर सिर्फ लॉ पे आ रहा है। अब बच्चों को ये नहीं समझ में आ रहा है कि सर कैसे पेपर आता था। तो दोस्तों हमें समझने के लिए अगर मैं कुछ आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दूं, जैसे पीछे आपको दिख रहा है जून दो हज़ार चौबीस एमटीपी में क्या बताने वाला हूं जरा समझिए। कंपनीज एक्ट एक चैप्टर जो इक्कीस मार्क के लिए हर पेपर में आता है, मैं ऐसे हर चैप्टर का आपको स्ट्रेटेजी दूंगा, हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दूंगा। लेकिन एक चीज एक्सपेक्टेड है दोस्तों आपसे, एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा, अपने सारे दोस्तों तक पूरे इंडिया में ये वीडियो जाना चाहिए, चलना चाहिए, क्योंकि आपके लिए मेहनत हो रही है और आपके ये जो छोटे से लाइक है वो हमें बहुत मोटिवेट करेंगे। कमेंट जरूर करना कि आपको वीडियो कैसा लगा, एंड में करना, अभी मत करना, पूरा देखने के बाद, समझने के बाद, ठीक है। और इससे आपको पता चल जाएगा, कॉन्फिडेंस आएगा, सर नहीं ये हमारा आराम से हो सकता है। बस दिमाग में जो हाइप बना के रखा है ना, C S, C S, C S, C S, माना यार कि अच्छा डिग्री है हमारा भारत में, है ना, अच्छा कोर्स है, टफ कोर्स है, लेकिन अचीवेबल है, फिफ्टी परसेंट पे पासिंग है, मेहनत करेंगे, सही माइंडसेट से करेंगे तो पढ़ाई होगी, ठीक है। अब सर क्या हुआ, देखो जैसे मैंने कहा कि पहले साठ मार्क्स का लॉ आता था, अब हंड्रेड मार्क्स का आ रहा है। तो उसको समझने के लिए दो हज़ार, देखो पहला एग्जाम जून दो हज़ार चौबीस का था, मॉक टेस्ट पेपर जो जो इंस्टीट्यूट हमारा मेन पेपर बनाता है, एग्जाम हमारा जो बॉडी है, वही ये मॉक टेस्ट भी बनाता है दिल्ली से। एक पूरे भारत में मॉक टेस्ट जो भी बच्चे सीए कर रहे हैं उनके लिए एक ही मॉक टेस्ट सेम पेपर होता है, ठीक है। तो ये बात भी बता दूं कि बच्चों को लगता है कि सर ऐसा अलग-अलग होता है क्या, मतलब हम महाराष्ट्र में हमारे लिए अलग, गुजरात में नहीं बेटा, पूरे इंडिया में मॉक टेस्ट सेम होते हैं और वही बॉडी ये मतलब मेन पेपर भी बनाती है। तो जून एग्जाम से पहले जो पहला पेपर था न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग, उससे पहले 3 मॉक टेस्ट पेपर हुए और फिर मेन पेपर हुआ। फिर सितंबर अटेम्प्ट से पहले 2 मॉक टेस्ट पेपर हुए एंड अगेन एक मेन पेपर। तो ऐसे टोटल 8 पेपर आपके सामने। अब जनवरी का पेपर होगा, उसके पहले मॉक टेस्ट पेपर हो गए, लेकिन क्या मॉक टेस्ट के क्वेश्चन आते हैं क्या, क्या करना चाहिए दोस्तों? ये मैं आपको मेरे मन की बात नहीं बताऊंगा, हम लोग ऐसे हर चैप्टर में करने वाले हैं। अब मैं जो चैप्टर की बात कर रहा हूं, कंपनीज एक्ट चैप्टर नंबर 6, जो 21 मार्क्स के लिए हर पेपर में आता है। क्या वेटेज फिक्स है सर? कुछ बच्चों ने तो ये भी अफवाह फैला के रखी है कि अरे सीए में तो कुछ भी कैसे भी आ जाता है, कभी कभी कॉन्ट्रैक्ट 50 मार्क का पूछ लेते हैं। ऐसा नहीं होता भाई। अब वो समझने के लिए देखते हैं एनालिसिस अपना। दोस्तों पहला एग्जाम जो न्यू पैटर्न के हिसाब से हुआ, जब तक लोगों को पता नहीं था, बच्चों को पता नहीं था, बहुत कंफ्यूज थे। पहला पेपर आप देखिए मॉक टेस्ट 1, जिसमें क्वेश्चन 1 भी मैं आपको 7 मार्क्स का क्वेश्चन, और आपको बता दूं इस बार भी जो सितंबर का पेपर हुआ तो क्वेश्चन 1 में कंपलसरी 7 मार्क्स का क्वेश्चन इस चैप्टर से आता है। ये चैप्टर आप छोड़ ही नहीं सकते। और कहां से पूछा था? Classes of company. अगर आपका कंपनीज एक्ट हुआ है, अगर आपने बैच कोड यूज किया है, ऐप डाउनलोड करके रखा बेटा कर लीजिए, बहुत ज्यादा मतलब देखो बस Amol Kasar AKCA ऐप डाउनलोड कर लो, आने वाले 6-7 दिन में बहुत इंपॉर्टेंट चीजें होने वाली वहां पे, कोई चार्जेस नहीं लिया अभी, ठीक है ना। तो आप करके तो रखो, मैं आपको बताऊंगा क्या क्या होने वाला है वहां पे। ये चैप्टर तो पूरा लाइन बाय लाइन पढ़ के दिया हुआ है आपको, पढ़ा के दिया हुआ है, आपने कर लिया होगा तो भी अच्छा है। तो आपको पता रहेगा टोटल 10 पॉइंट में चैप्टर डिवाइडेड है, एक ही यूनिट है, ज्यादा कुछ नहीं। तो क्लासेस ऑफ कंपनी सबसे इंपॉर्टेंट है उसमें, जिसमें सब्सिडरी और कंपनी पे सवाल पूछा गया था 7 मार्क्स का, और डॉक्ट्रिन ऑफ अल्ट्रा वायर्स पे एक सवाल था, ठीक है, 7 मार्क्स का। क्लासेस ऑफ कंपनी से अगेन स्मॉल कंपनी पे क्वेश्चन था। कौन से एमटीपी की बात कर रहा हूं बेटा? मॉक टेस्ट पेपर 1 जो जून 2024 के अटेम्प्ट से पहला मॉक टेस्ट था। और अगेन इंट्रो जो फीचर्स है, परपेचुअल सक्सेशन, मेंबर रहे ना रहे कंपनी चलते रहते हैं, ऐसे टोटल आप देखो 21 मार्क्स के सवाल पूछे गए थे। तो इससे यह समझ में आ गया कि पैटर्न तो फिक्स है। और कंपनी, क्लासेस ऑफ कंपनी को बहुत अच्छे से करना है बॉस, क्योंकि 10 से ऊपर ही पूछा जा रहा था, ठीक है। और बाकी जो पूछा वो तो हम करते हैं, अल्ट्रा वायर्स और इंट्रो फीचर्स में तो कोई दिक्कत है ही नहीं सर, है ना, बियॉन्ड द पावर वाली बात है। चलो पहला एमटीपी गया, दूसरा एमटीपी दोस्तों मेन पेपर की तरफ लेके आने वालों में दो, जून 2024 में क्या सर इससे हम थोड़ा थोड़ा मतलब अभी पूरा, और कभी कभी आपने देखा रहेगा कुछ बच्चे ज्यादा नहीं पढ़ते लेकिन फिर भी पास हो जाते। आपको लगता है यार क्या है यार ये मैं इतना कम, मैं इतना पढ़ा, इतने कम पढ़ा फिर भी होगा। बेटा वो स्ट्रक्चर स्ट्रैटेजी से पढ़ते हैं, है ना। ये एनालिसिस आपको बहुत काम में आने वाला है। आपको और आपको राइटिंग प्रैक्टिस करनी है तो ये क्लासेस ऑफ कंपनी वाले पॉइंट को लेके करिए, ठीक है। अब देखिए मॉक टेस्ट 2 जब आया उसमें क्लासेस ऑफ कंपनी पे देखो, क्लासेस ऑफ कंपनी में अनलिमिटेड कंपनी पूछा गया 4 मार्क्स के लिए, क्वेश्चन 1 में ही आया है और दोस्तों आता ही आता है। फिर classes of company section 8 company पूछा गया 4 और 3 7 मार्क्स, ठीक है। क्वेश्चन 2 भी classes of company, classes of company 7 7, मतलब पूरा का पूरा मॉक टेस्ट 2 हमारे अगर ऐसा कोई स्टूडेंट है, मैं अगेन बोल रहा हूं बेटा रिजल्ट देखेंगे लोग, है ना, तुम लोगों को क्या मतलब बच्चे अननेसेसरी बहुत डीप में जा रहे हैं।
आप एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना चालू कीजिए अभी, समझिए मेरी बात को जो मैं बोल रहा हूं, बहुत दिल से बोल रहा हूं बेटा, आपको ये समझना ही पड़ेगा। अभी ये क्लासेस ऑफ कंपनी ने बहुत तगड़ा किया रहेगा, 21 के 21 मार्क मॉक टेस्ट डन। सर क्या मजाक है, पढ़ना तो सब है लेकिन इस पे ज्यादा मेहनत कीजिएगा आप लोग। आइए मॉक टेस्ट 3 हुआ, ये पहला अटेम्प्ट था जिसमें 3 मॉक टेस्ट लिए गए थे, जिसमें अगेन फीचर्स इंट्रो जो सबको ही आता है, यहाँ पे सेपरेट लीगल एंटिटी से सवाल आया था 4 मार्क्स का लिए, ठीक है ना, मेंबर्स वाला अगर कंपनी अगर लिमिटेड लाइबिलिटी होता है करके। फिर क्लासेस ऑफ कंपनी से अगेन गवर्नमेंट कंपनी पे 3 मार्क्स का सवाल था, classes of company listed and unlisted 2 marks का सवाल, classes of company types of company as per control 5 marks का सवाल। देखो 10 के ऊपर टोटल चला गया है ना। डॉक्ट्रिन ऑफ इंडोर मैनेजमेंट पे सवाल पूछा था, लास्ट पॉइंट है दोस्तों, ठीक है ना, तो 7 मार्क्स का सवाल, 21 मार्क्स, ये 3 मॉक टेस्ट पेपर हुए। और अब बारी थी 2024 का मेन पहला पेपर जून अटेम्प्ट का। और जून अटेम्प्ट का जब बेटा मेन पेपर आया तो आप देखिए क्वेश्चन नंबर 1 बी 7 मार्क्स के लिए holding and subsidiary classes of company पे ही ज्यादा जोर दिया गया था। मेन पेपर की बात कर रहा हूं, आप अभी भी देख लीजिए दोस्तों, क्लासेस ऑफ कंपनी पे ओपीसी 7, 7 और 7 14 मार्क्स। और यहाँ पे अगेन देखिए क्लासेस ऑफ कंपनी पे गवर्नमेंट कंपनी 4 मार्क्स, तो 19 मार्क्स मेन पेपर में पूछ लिया था। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि अभी भी 2025 के लिए वो आप छोड़ ही नहीं सकते, बहुत ज्यादा कंटेंट है, एग्री, लिख के अगर करना है तो उतना कर लो, भले आपको पूरा चैप्टर नहीं, वैसे अगर हर एक चैप्टर का स्ट्रैटेजी मिला तो दोस्तों आप बोलोगे सर इस पे क्वेश्चन भी आप दोगे क्या क्या है, वो सब है आईसीएआई द्वारा दिए गए क्वेश्चन। ये देखिए कौन से क्वेश्चन कौन से एमटीपी में पूछे गए थे। जैसे कि अगर मैं आपको एनालिसिस कहूं, ये देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से बना, देखिए ये है जून 2024 का, जून 2024 का पहला एमटीपी, ये पूरा चार्ट, उसमें क्या क्वेश्चन पूछा जाए, क्वेश्चन मैंने आपको दिया हुआ है यहाँ पे, जो बोल्ड में वो क्वेश्चन है, और आईसीएआई का सजेस्टेड आंसर, अब हमारा नहीं, आईसीएआई ने जो एक्सपेक्टेड है सजेस्टेड आंसर है वो यहाँ पे अपन ने एक साथ कंपाइल कर लिया है सारे 8 के 8 पेपर का, तो आपको टेंशन ही नहीं है। सर इस पे आप वीडियो लेके आओगे दोस्तों, जितना ज्यादा प्यार दिखाओगे, देखो एक ही से एक स्टूडेंट है वो तो है, है ना, उनका लाइक सब्सक्राइब तो है, लेकिन जो बच्चे नए एक बार जुड़ जाइए चैनल से। आपको अभी पूरा लेक्चर सुनिए, अभी तो आपको मजा आएगा बेटा, देखिए पूरा, ठीक है ना, पूरा पूरा सेशन समझिए। तो 19 मार्क्स पूछ लिए थे और एक सवाल आया था intro feature perpetual succession, members रहे या ना रहे कंपनी चलती रहेगी, ऐसा आपका जून का पहला पेपर था। बताइए दोस्तों कि आप लोगों ने अभी कंपनी आई 21 मार्क्स लाना, 21 में से सर आपने अगर लिख लिख के इस पॉइंट को अगर कवर कर लिया है, बहुत फायदा हुआ कि नहीं हुआ? पूरा तो आप पढ़ने ही वाले हो, कंसेप्ट आपका क्लियर है बॉस, लेकिन कुछ हद तक आप यहाँ पे तो ज्यादा अच्छे से मेहनत कीजिए। उसके बाद सितंबर का पेपर था, और सितंबर का पेपर आपको ही पता है बेटा बहुत लेंदी पेपर था, इस बार का सबसे लेंदी पेपर था, छोटे छोटे कंसेप्ट पे पूछा गया था। लेकिन उससे पहले 2 मॉक टेस्ट हुए, है ना, मॉक टेस्ट 1 सितंबर का, जहां पे अगेन क्लासेस ऑफ कंपनी पे आप देख सकते हो कितना वेटेज, एसोसिएट कंपनी पूछा गया था, डॉर्मेंट कंपनी पूछा गया था, और यही सवाल डॉर्मेंट कंपनी का इस कंसेप्ट पे सितंबर में आया हुआ है, ठीक है, मतलब इससे रिलेटेड इस कंसेप्ट पे सवाल आया था, तो ये आप समझ सकते हो। सेक्शन 8 कंपनी पूछा गया था, क्लासेस ऑफ कंपनी आप देखिए मॉक टेस्ट 1 है सितंबर का, classes of company holding and subsidiary, आप देखिए कितना वेटेज आ रहा है, और फीचर में सेपरेट एंटिटी ये भी रिपीट हो गया। तो पूरा का पूरा एमटीपी, जो बच्चे बोल रहे हैं हमसे तो एमटीपी झालस नहीं, देखो कंसेप्ट क्या है क्लासेस ऑफ कंपनी। अभी आप, आप, आप दूसरे मॉक टेस्ट पेपर पे आओ।
आपका भी ये होने वाला है बेटा, जैन अटेम्प्ट के भी एमटीपी हो गए। आप ये क्वेश्चन ये ये करके जाइए अच्छे से, मैं बोलता हूँ आप डरो मत। आपको लॉ में अगर आप चैप्टर सिक्स करते हो कंपनीज एक्ट वाला तो 21 मार्क्स, चैप्टर फोर करते हो पार्टनरशिप 21 मार्क्स, चैप्टर थ्री करते हो सोगा 21 मार्क्स, 60 प्लस तो इधर ही हो गए, 40 पासिंग को लग रहे। वन में से क्या क्वेश्चन आएगा एनालिसिस दूंगा, और मैंने एक वीडियो भी बनाया था। रिक्वेस्ट है बेटा जितने ज्यादा हो सके भेजो, तुम्हारा एक लाइक बहुत ज्यादा तुम्हारे रिलेटेड जो भी सेव बच्चे उन तक ये वीडियो पहुंचाएगा, ठीक है। अभी देखो तो तुम डर किस बात के लिए रहे हो, मैं बोल रहा हूं कॉन्फिडेंस लाओ भाई, आगे बढ़ो और फ्रंट बोलते ना फ्रंट फुट पे खेलो। अभी वो गया डर डर के भाई बैक फुट पे खेलना नहीं, अभी तो लड़ना है बॉस, इस पार या उस पार, और नहीं हो गया हम फेल, लेकिन थोड़ा समझ के तो जाओ आगे। ये दूसरे मॉक टेस्ट में देखो डॉक्ट्रिन ऑफ इंडोर मैनेजमेंट पे सवाल पूछा गया था चार मार्क का, अगेन क्लासेस ऑफ कंपनी में foreign company three marks, corporate will पे एक सवाल था दोस्तों, और कॉर्पोरेट व्हील पे तुमको बताओ ये मॉक टेस्ट पे आया था ना, तो देखो मॉक टेस्ट बहुत अच्छे से देखना, मेन सितंबर के पेपर में भी कॉर्पोरेट व्हील पूछा गया है, ठीक है, कॉर्पोरेट व्हील पूछा गया है, ठीक है, सात मार्क्स। क्लासेस ऑफ कंपनी में गवर्नमेंट कंपनी अगेन सेवन मार्क्स। तो आप देखिए क्लासेस ऑफ कंपनी में यहाँ पे भी अगेन दस के ऊपर ही वेटेज है। और दोस्तों सितंबर का जो मेन पेपर हुआ तो उसमें कंपनी क्वेश्चन वन तो कंपलसरी वो पूछ रहे हैं, ये देखो सात मार्क्स का सवाल दिखता ही दिखता है, तो कंपनीज एक्ट आप छोड़ ही नहीं सकते। सात मार्क्स का सवाल था ओपीसी और डॉर्मेंट कंपनी पे आ गया था ऊपर। करिए, मेहनत करिए, लिख के लिख के एटलीस्ट इतना पढ़िए, ये अच्छे से कीजिए दोस्तों, मैं बोल रहा हूं आप लोग तोड़ मार्क्स लेके आओगे, बहुत अच्छा समझ में आ रहा है आपको। फिर आप देखिए कॉर्पोरेट व्हील जो एक मॉक टेस्ट में पूछा गया था पांच, और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन पे छोटा सा एक क्वेश्चन था दो मार्क्स का, ऐसे सात मार्क्स कवर हुए। अल्ट्रा वायर्स ये बियॉन्ड द पावर वाला, और कॉमन सील पे क्वेश्चन थे सेवन मार्क्स। तो देखो यहाँ पे कुछ नहीं सर तो भी आपका सात मार्क्स यहाँ पे क्लासेस ऑफ कंपनी ने कवर किया। कॉर्पोरेट व्हील अगर मैंने एमटीपी के हिसाब से किया होता तो पांच दस से ऊपर यहाँ पे भी है, ठीक है। और यहाँ पे बहुत छोटे, ये पेपर बहुत लेंदी था, इसमें बहुत छोटे छोटे हर एक कंसेप्ट हर एक चैप्टर में ऐसे हुआ कि हर एक चीज टेस्ट किया गया था, ठीक है। तो आपको अपने हिसाब से तो लिखते आएगा, मुझे पता है आपका कंसेप्चुअल नॉलेज तगड़ा है, सिर्फ आपको राइटिंग प्रैक्टिस करनी बेटा। ये यहाँ पे देखिए क्लासेस ऑफ कंपनी बहुत अच्छे से करके जाइएगा, ठीक है, सभी अच्छे से करना है, सभी पढ़ रहे हो, तुमको समझ रहा है, लेकिन राइटिंग प्रैक्टिस लिख के अगर करना है तो उस पॉइंट को मत छोड़ना, कॉर्पोरेट व्हील को मत छोड़ना, ठीक है। अल्ट्रा वायर्स अच्छे से करो, इंडोर मैनेजमेंट क्लास वाला पॉइंट देखो भाई और बहनों, इस पे मैं वीडियो बनाऊंगा, मतलब सर ये सारी चीजें मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन तब जब आप लोग इस वीडियो पे प्यार दिखाओगे, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स तक ज्यादा पहुंचेगा, आपके कमेंट आएंगे, कौन से राज्य से कौन से सिटी से आप देख रहे हो जरा बता देना एक बार, है ना। और जब ये सा स्ट्रक्चर पता चलता है सर कंपनी इतना सा चैप्टर है, बहुत बड़ा नहीं है, और उस पर लाइन बाय लाइन मॉड्यूल में ऐप पे मैंने दिया हुआ है, उस पर तो बैच कोड भी दिया था आपको। अब कुछ दिन में अपना ऐप अपडेट होने वाला है, बहुत नई चीजें उसमें आने वाली है, एमसीक्यू का प्रैक्टिस एवरीथिंग इको का वगैरह मिलेगा। आप डरो मत, आपको बस वो बोलते ना कि एक फाइटर वाले मोड में आना है भाई अभी ना बहुत हो गया रो रो के पढ़ना कि कैसे होगा क्या होगा, अभी हटाओ और ऐसा एकदम एनर्जी से पढ़ो कि हो जाएगा सर।
दोस्तों ये लॉ का पहला वीडियो था, पहले चैप्टर का एनालिसिस था, चैप्टर नंबर 6, ठीक है, कंपनीज एक्ट। आपको वीडियो कैसे लगा प्लीज एक बार कमेंट करना, ठीक है। और ये एनालिसिस का पीडीएफ सर हमें कहां पे मिलेगा दोस्तों, ऐप डाउनलोड करके रखिए, सही वक्त में बताऊंगा कैसे क्या है। और इसी के साथ पूरे भारत में हर एक बच्चों को मैं कहना चाहूंगा, बेटा तुम कर सकते हो इस कोर्स में, अगर आगे हो तो डरने से कोई पास नहीं होता, लड़ने से चांसेस है कि सर हो जाता है, है ना। और ऐसे कुछ क्वेश्चन, पूरा सब्जेक्ट किसी का भी नहीं होता यार, लेकिन स्ट्रेटेजी से आप कुछ मेन चीजों पे फोकस करो, ज्यादा अच्छे से हो जाएंगे। और ऐसे सब चैप्टर के बारे में हम देखेंगे। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपकी मेहनत रंग लाएगी, इतना मुझे पता है, है ना। तो बस आप पढ़ते रहिए, आप पे मुझे पूरा भरोसा है, डेफिनेटली हम लोग इस जर्नी को कंप्लीट करेंगे successful. Thank you so much दोस्तों, ये पे रुकता हूँ, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।